भारत में समलेंगिक विवा यानि सेम सेक्स मेरेज को मंजूरी देने से सुप्रीम कोट ने साफ इंकार करने के बाद अब एक नया वीडियो सामने आया आए आपको बता दे कि भारत में समलेंगिक विवा यानि सेक्स सेम सेक्स मेरेज को मंजूरी देने से इंकार करने की कोट के सामने ही एक दूसरे को अंगोठी पहना कर सगाई की आहां जैसे उनकी लड़ाई जो है कि में ख़र हैं जब कोड़ीया कि दूसरे का नाम सकसह pussyno है दोनों उन्होंने बुदवार 18 अक्तूबर को एक दूसरे को अंगोठी पहनाई है और बता दे कि अनन्य कोटिया ने उतकर्ष को सुप्रीम कोट के सामने घुटनों पर बैठ कर जो है प्रपोस किया अंगोठी पहनाई और बता दे सगाई भी जो है उनकी पहना कर हो चुकि आपको बता दे उन्होंने तस्वीर सोचल मीडिया पर प्लेटफॉर्म यानि ट्विटर यानि एक्स पर शेयर करते हुए लिखा कि जिसने सोचल मीडिया यूजर्स का ध्यान अपनी और खीचा है खास्त बात यह है कि अनन्य और उतकर्ष दोनों ही सुप्रीम कोट सुप्रीम अनन्य लंदन स्कूल ऑफ एकनॉमिक्स से पिएचडी हैं आपको बता दें दोनों की मुलकात डियू में हंसराज कॉलेज में पढ़ाई के दौरान हुई थी अनन्य कहते हैं कि हमारी मुलकात डिवेटिंग सुसाइटी के जरिये हुई उसके बाद हम एक दूसरे के करीब आते गए हमारा प्यार परवापन चड़ा और परवान चड़ा और बता दे हमने इसे सहज तरीके से स्विकार किया या उस दौर की बात है जब समलेंगे को भारत में समाजी का पराद की नजर से दिखा जा रहा है अनन्य कहते हैं आगे कि हमारा रिष्टा हर एक रोमेंटि के कुछ नहीं बताया उतकरी के में हमने कोई लोगों को यहीं बताया कि हम बहुत छे दोस्त हैं हम होमो सेक्सवालिटी को अपराद के दायरे से बाहर किये जाने के इस की इन्तीजार में है ताकि हम शादी करने की अपने अधिकार का दावा कर सके, लेकिन सुप्रीम कोट के फैसले में जो है, इनको जटका लगा है और उन्होंने कहा कि हमने लंबी कानूनी लड़ाई लड़ी है और एक बार फिर एक दूसरे कॉंगुटी पहना कर सगाई के जरीर हमने ये तै किया है कि जिस सुप्रीम कोट में हमारे हमारे अधिकारों को स्विकार करने से इंकार किया है वहीं से हमारी लड़ाई आगे भी जारी रहेगी सुप्रीम कोट ने मंगलवार 17 अक्टूबर को इतिहासिक फैसले में सेक्स सेम सेक्स मैरेज यानि समलेंगी विवा को कानूनी मनियता द जस्टिस एस रविंद्र भट और जस्टिस पियस नरसिमार राउज जो वो सामिल होए तो कैसा देख सकते हैं कि सेम सेक्स मैरेज पर जिस तरीके से सुप्रीम कोट का फैसला आया उसके विरोध में जो सुप्रीम कोट के खुद जो वकील है वो एक दूसरे को मतलब एक चिनोती देते नजर आते हैं खासकर सुप्रीम कोट ने कहा कि जो है यह हमारे दाइरे में नहीं आता यह जो है वह अब संसद में जाना चाहिए और इसके उपर जो है सरकार कानून बनाए हम बस जो इसको रिव्यू कर सकते हैं लेकिन जो है अब सरकार इस पर क्या इंस्टें आउसर पड़ेगा इन सवालों के जब आप में कमेंट बॉक्स में जरूर बता हैं अब देखते रहे हैं नेक्स ने नवाद की